आज आप लोग को हम बताएंगे कि अगर आपको कॉलेज से bonafide certificate चाहिए तो आप कैसे वहाँ से लीजिएगा। कई ऐसे एग्ज़ामों के लिए, कई ऐसे स्कॉलरशिप फॉर्म के लिए, चाहे आप ग्रेजुएशन में हो, चाहे आप एमए में हो, चाहे आप उससे उच्च स्टडी कर रहे हो, हायर स्टडीज़ कर रहे हो, उसके लिए भी bonafide certificate लगता है। आप अगर स्कॉलरशिप के लिए आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा तो आप कितना वहाँ पर पे कर रहे हैं, आपकी फ़ीस कितनी है, आप हॉस्टल में रह रहे हैं तो हॉस्टल का चार्ज क्या है, लेबोरेटरी चार्ज क्या है, लाइब्रेरी चार्ज क्या है, हर चीज़ को उसमें एक ऐड ऑन करके यूनिवर्सिटी और कॉलेज, ठीक है, जो आपकी कॉलेज है, चाहे आप जो भी कॉलेज से पढ़ाई कर रहे हो, उस कॉलेज से आपकी वो bonafide certificate निकलती है। आप चाहे तो आप ऑफलाइन भी जाकर वहाँ पर अप्लाई करके ले सकते हैं या आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। आज आपको हम बतलाएंगे पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आने वाले AN college का bonafide certificate कैसे download करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको AN college bonafide certificate Google पे टाइप करना है और जैसे टाइप कीजिएगा आप सर्च बार पे जाइएगा। सर्च पे जाते ही आपको ऐसा करके पेज खुल जाएगा, ठीक है। आपको क्लिक करना है bonafide certificate पे। अब देखिए ये है AN college का bonafide certificate page website, ठीक है। इससे आपको क्या करना है कि कॉलेज का अप्लाई करना है। इसमें क्या करना है, आपको अपना नाम डाल देना है, जो भी नाम है। यहाँ पर आपको क्या करना है, ठीक है, अपने पिताजी या माता माता जी का नाम लिखना है। तो यहाँ पर फादर्स नेम लिख दीजिए, यहाँ पर मदर्स नेम लिख दीजिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोल रहा है कॉलेज रोल नंबर, आपका कॉलेज का जो रोल नंबर होगा वो यहाँ पर लिखना है। यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर जब आप एडमिशन करवा रहे होंगे तो यहाँ पर जो भी आपका रजिस्ट्रेशन हो रहा होगा वो यहाँ पे आपको डालना है। यहाँ पे फ़ोन नंबर डालना है, उसके बाद आपको जीमेल आईडी डालना है यहाँ पर, ठीक है, जो कि आपके कॉलेज में डाला हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर लिखना है सिलेक्ट वाज या इज़, ठीक है, तो आपको मतलब कि इज़ लिखना है, ठीक है, या वाज है तो वाज लिखना है, ठीक है। तो आप वहाँ पर अगर आप लगातार पढ़ाई कर रहे हैं तो इज़ लिखिए, ठीक है। सिलेक्ट कोर्स, आप कौन सा कोर्स कर रहे हैं तो आप कोर्स पे क्लिक कीजिएगा। जैसे आप कोर्स पे क्लिक कीजिएगा कोर्स खुल जाएगा। रेगुलर है या वोकेशनल है, रेगुलर पे आप तो रेगुलर क्लिक कीजिएगा। कोर्स नेम क्या है, आप क्या कर रहे हैं, आई ए कर रहे हैं, I S C, I com, B A, B S C, B com, M A, M S C, M com, आप जो भी कर रहे हैं। सपोज जैसे कि आप एम ए कर रहे हैं तो एम ए करके, ठीक है। आपका ऑनर्स पेपर क्या है तो वहाँ पर जो भी आपका पेपर है उस पेपर को लिखिए। कौन से सेमेस्टर के लिए आप कर रहे हैं, या अगर आप ग्रेजुएशन में हैं तो कौन सा पार्ट के लिए कर रहे हैं, क्योंकि अब यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएशन में भी सेमेस्टर आ गया है तो सेमेस्टर का ही अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो सेमेस्टर पे आप क्लिक कर दीजिए, कौन सा सेमेस्टर आपका है, कौन सा सेमेस्टर है, तो जो भी आपका तीन है तो तीन लिख देंगे। सेशन, कौन सा सेशन आपका चल रहा है, तो दो हज़ार बाईस चौबीस चल रहा है, दो हज़ार बाईस चौबीस कर सकते हैं आप यहाँ पे। और आप जैसे कि आप अगर लड़के हैं तो ही, लड़की हैं तो सी, जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लिए, ठीक है। अब इंटर पेड अमाउंट, ये पेड अमाउंट वो यहाँ पर आपको डालना है जो आप कॉलेज में जब फॉर्म डालते हैं, ठीक है। तो जैसे कि semester one, semester two, semester three, semester four, suppose college वाले, जो एमए में है। तो आप जैसे सेमेस्टर वन में आप पच्चीस सौ साठ रुपया दिए हैं या अट्ठाईस सौ रुपया जितना पे किए तो आपका एक रिसिप्ट मिला होगा, ठीक है, जब आप पे कर रहे होंगे सेमेस्टर का फ़ीस, तो उसको आपको यहाँ पर डालना है अमाउंट जितना भी था, ठीक है। लास्ट एग्जाम सर्टिफिकेट, आपका जो लास्ट एग्जामिनेशन हुआ, <clears throat> आपका लास्ट एग्जामिनेशन यानी कि ये नहीं कि कॉलेज का लास्ट एग्जाम क्या था, नहीं, आप लास्ट एग्जाम सर्टिफिकेट यहाँ पर जमा कीजिएगा। जैसे आप ग्रेजुएशन किए हुए हैं, एमए के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट यहाँ डालिएगा, ठीक है। ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो यहाँ पर इंटर का सर्टिफिकेट डालिएगा, इंटर किए हुए हैं तो पर मैट्रिक का सर्टिफिकेट डालिएगा, ठीक है। ये यहाँ के लिए, ठीक है, यहाँ पे। अब आगे देखिए, अब बोल रहा है कि आप यहाँ पे देखिए लास्ट एग्जाम सर्टिफिकेट हो गया, लास्ट एग्जाम मार्कशीट। अब मार्कशीट क्या था वो भी जमा कर दीजिए, वहाँ पर डालिए जो लास्ट एग्जाम में था। स्टूडेंट फोटो, अपना फ़ोटो यहाँ पर डालिए, receipt number one, receipt two, receipt three. अब जो ये वन टू थ्री है ना, ये रिसिप्ट इस चीज़ के लिए है कि आप जो आप, अ, जो भी सेशन में आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए जो आप एग्जामिनेशन फ़ी या जैसे आप एडमिशन फ़ी डाले हैं जो पच्चीस सौ साठ है, अट्ठाईस सौ है, तीन हज़ार वगैरह जितना भी आपका फ़ी है, तो वो फ़ी को यहाँ पर आपको पीडीएफ फॉर्म में या जो भी आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। उसको डाल देने के बाद यहाँ पर आई हेयर बाय डिक्लेयरिंग करना है, आपको यहाँ पर क्या करना है, फिर सबमिट कर देना है, ठीक है। तो ये तो मैं पूरा फुल नहीं किया हूँ इसलिए सबमिट का पूरा ऑप्शन आता है, ठीक है। सबमिट कर देने के बाद आपको पूछेगा कि क्या आपको तुरंत चाहिए या देर से चाहिए। अगर देर से चाहिए होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, वहाँ पर उसके लिए करना पड़ेगा कि मैं इंतज़ार कर लूँगा, ठीक है, आपके पास समय है तो। अगर आपका समय नहीं है तो वहाँ पर नीचे सेकंड ऑप्शन देगा जो कि ढाई सौ रुपया या तीन सौ रुपया चार्ज देकर आप उसको आराम से download कर सकते हैं। क्योंकि लगभग लगभग आपको वेरीफाई होकर एक दिनों में या आपको बारह से चौदह घंटा में जब आपका एकेडमिक सेशन चल रहा होगा, मतलब कि ओपन डेज़ में सैटरडे संडे छोड़कर, तो आपका वो आपको सर्टिफिकेट ऑनलाइन आ जाएगा। आप फिर से अपना आप डालिएगा तो आपका सर्टिफिकेट बिल्कुल खुल जाएगा। और किस प्रकार का सर्टिफिकेट आएगा आपको ये भी दिखला देते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये आपका सर्टिफिकेट ऐसे आएगा, ठीक है। AN college लिखा हुआ है यहाँ पर, bonafide certificate लिखा हुआ है, देख रहे हैं आप, ठीक है। डेट इशू कौन सा है वो इशू भी यहाँ लिखा हुआ है। ये सीरियल नंबर है कि आपका सीरियल नंबर क्या है, नाम, पिता माता का नाम यहाँ लिखा है, क्या से आप मतलब कि कर रहे हैं, ठीक है आप, ठीक है, जिससे भी पढ़ाई कर रहे हैं उसका वहाँ पर आ जाएगा। रोल नंबर क्लास का क्या था वो आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, ड्रिंक मेन ये यही वो चाहती है कि आप स्कॉलरशिप फॉर्म भर रहे हैं तो वहाँ पर क्या आपको चाहिए, तो ये आ, मतलब कि आपको यहाँ चाहिए होता है। उसके बाद आपको क्या करना है, पीएम स्कॉलरशिप वाले में जाना है, ठीक है, और यहाँ पर ये bonafide certificate की जगह इसको जाकर वहाँ पर सबमिट कर देना है, फिर आप आराम से एलिजिबल हो जाएंगे। और ऐसा नहीं कि ये वेरीफाई नहीं है, बिल्कुल वेरीफाई है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। मैंने किया है और जाकर देखा भी है, तो कोई समस्या नहीं होती है, आप जाकर इसे अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है।
और अगले वीडियो में ये भी बताऊंगा कि क्या आपको ये जो जितने भी आप सर्टिफिकेट अप्लाई करते हैं पोस्ट मैट्रिक के लिए, तो क्या उसके लिए आपको फॉर्म अप्लाई कर कर छोड़ देना होता है? नहीं, उसके लिए क्या होता है कि यूनिवर्सिटी वेरीफाई करती है आपका फॉर्म भरने के बाद, ठीक है। और ये तभी पॉसिबल होगा जब आपको वहाँ जाना पड़ेगा, कॉलेज आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। और वर्किंग आवर में जाइए वहाँ पर और जाकर वहाँ पर जितने भी फॉर्म होते हैं, आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं, तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं, कहाँ करने होते हैं, ठीक है, तब जाकर आपको अप्रूव होगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ की जानकारी देंगे। फिर ये भी जानकारी देंगे कि कौन सा एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको download करके वहाँ पर जमा करना होता है, ठीक है। तो ये सब अगले वीडियो में आपको बताएंगे और आज के लिए इतना ही। Thank you.